वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services। दोस्तों, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं यूपी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपको Uttar Pradesh सामान्य ज्ञान से संबंधित मिलेंगे। और ये वो क्वेश्चंस हैं जो आपके अलग-अलग एग्जाम में पूछे गए हैं, चाहे आपका uppsc prelims का एग्जाम हो, बीईओ का एग्जाम हो, आर ओ ए आर ओ री एग्जाम या फिर आर ओ ए आर ओ एग्ज़ाम जो पहले आपके अभी हुए हैं, उन सारे एग्जाम्स के जो क्वेश्चंस हैं जो बार बार रिपीट होते हैं वो क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर हम यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख रहे हैं Uttar Pradesh सामान्य अध्ययन के। तो आइए चलिए शुरुआत करते हैं। हमारी ये सीरीज़ चली है और ये इसका अंतिम पार्ट है जिसमें हम पी वाई क्यू देख रहे हैं। इसके बाद हम यूपी के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे जो आपके अलग एग्जाम, जो आपके, अ, आर ओ आर ओ के एग्जाम के लिए और uppsc prelims के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने यहाँ तक देखा था तो Uttar Pradesh के प्रथम जैव प्रौद्योगिकी पार्क को स्थापित कहाँ पर किया गया था, ये लखनऊ में बना हुआ है। अगला प्रश्न है 1903 में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल स्थापित की गई कहाँ पर, प्रतापपुर देवरिया में। Uttar Pradesh औद्योगिक विकास निगम स्थापित है। Uttar Pradesh औद्योगिक विकास निगम कहाँ पर है, कानपुर में है। यहीं पर डायरेक्टरेट ऑफ पल्सेज रिसर्च अवस्थित है, डीपीआर जिसको कहा जाता है, कानपुर में ही है। यहाँ पर काफ़ी सारी चमड़ा उद्योग की जो फैक्ट्रियाँ भी लगी हुई हैं। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ है, ये बरेली में है और ये इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा गया है प्रश्न। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, ये प्रश्न बहुत पूछा है। गन्ना में यूपी जो है प्रोडक्शन में नंबर 1 पर भी है, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। और ये, अ, जो भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान है ये Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में है। लखनऊ को नवाबों का शहर भी कहा जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है Uttar Pradesh के वाराणसी, जौनपुर, प्रयागराज, गाजीपुर, ये जो जनपद हैं इनमें से कौन से जनपद का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जनपद है? एरिया वाइज पूछा गया है तो वाराणसी इनमें से सबसे छोटा जनपद है। अगला प्रश्न है Uttar Pradesh में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? 6 हो जाएगी। Uttar Pradesh के किन जनपदों में भोक्सा जनजाति पाई जाती है? तो जो Uttar Pradesh का बिजनौर और आगरा जनपद है यहाँ पर भोक्सा जनजाति पाई, ये भोक्सा है, बोक्सा नहीं है, एक बोक्सा जनजाति, बोक्सा जनजाति भी मिलती है लेकिन ये भोक्सा है, ठीक है ना। इसके बाद अगला प्रश्न है Uttar Pradesh में कृषि विश्वविद्यालय कितने हैं? 6 हैं। कौमी आवाज पत्र का आरंभ किया गया था किसके द्वारा? जवाहरलाल नेहरू ने और रफ़ी अहमद किदवई ने मिलकर कौमी आवाज पत्र का शुभारंभ किया था। अगला प्रश्न Uttar Pradesh के किस जनपद में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? ये प्रश्न, अ, पूछा गया है कई बार एग्जाम में, अलग-अलग स्टेट पीसीएस ने भी ये प्रश्न पूछा है। तो ये इसकी जो स्थापना है बलिया में की गई थी। Uttar Pradesh के मैनपुरी, बहराइच, बदायूं, श्रावस्ती जिलों में से किसमें जनगणना 2011 के अनुसार निम्नतम साक्षरता अंकित की गई है? तो ये श्रावस्ती में सबसे कम ज-, जो साक्षरता है अंकित की गई, निम्नतम पूछी है सबसे कम श्रावस्ती में।
अगला प्रश्न, Uttar Pradesh में आलू का अनुसंधान केंद्र किस जिले में है? मेरठ में है। और अगर भारत का पूछा जाए तो कहाँ पर है, ये हम पढ़ चुके हैं, जल्दी से कमेंट करके बताएं। अगला प्रश्न है, भारतीय घास और चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो ये है झांसी में। झांसी में, इसको याद रखना है, काफ़ी कंफ्यूजन होता है बच्चों को, झांसी में है तो इसको ज़रूर याद रखें। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? ये कानपुर में है। ये भी काफ़ी कंफ्यूजन वाला है क्योंकि यहाँ पर चमड़ा उद्योग काफ़ी लगाया गया है। तो यहीं पर आपको देखो, कानपुर में आपने देखा था, यहीं पर कानपुर में आपको मिलेगा भारतीय पशु चिकित्सा संस्थान बरेली देखा था, लेकिन कानपुर में अभी आपने क्या पढ़ा था? डीपीआर पढ़ा था, ठीक है ना। और यहाँ पर औद्योगिक विकास निगम भी है और साथ ही साथ दलहन अनुसंधान संस्थान भी है। और जो पशु अनुसंधान संस्थान पढ़ा था हमने कहाँ? बरेली में। और गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पढ़ा? लखनऊ में पढ़ा, ठीक है। तो याद रखना, लखनऊ में और भी है, वनस्पति वाला भी है, औषधि वाला भी है, ये दोनों, ये तीनों ही लखनऊ में है। अगला प्रश्न भी यही है, भारतीय वनस्पति शोध संस्थान कहाँ है? लखनऊ में है। इसके बाद है Uttar Pradesh गन्ना अनुसंधान कौंसिल अवस्थित है, ये शाहजहाँपुर में है। अब तक Uttar Pradesh में महिला मुख्यमंत्री रही, कितनी रही? दो रही। इसके बाद अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय है नोएडा में। अब ये जो प्रश्न है ना, जैसे ये पॉलिटिक्स से पूछा गया, ये कितनी मुख्यमंत्री महिला रह चुकी हैं या फिर कार्यकाल किस सबसे ज़्यादा कितनी बार किसका रहा है, तो ये प्रश्न अपडेट होते रहेंगे। लेटेस्ट आपको जो इन्फॉर्मेशन है या फिर अभी के हिसाब से जवाब देना है, ऑप्शन आपको उसी तरीके से मिलेंगे। तो ये करंट अफेयर के क्वेश्चंस हो जाते हैं जिनको आपको अपडेट करना है। और हालांकि आपको Online Exam Preparation पर हम एक ये वीडियो भी लेकर आएंगे जिसमें ये वाली सारे टॉपिक जो हैं कवर करा दिए जाएंगे। जैसे केंद्रीय विश्वविद्यालय है, कृषि विश्वविद्यालय, इनकी संख्या भी बढ़ सकती है। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय कहाँ है? नोएडा में है। यूपी विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? ये प्रश्न कई अलग-अलग एग्जाम में पूछा गया है कई बार। पुरुषोत्तम दास टंडन जी थे। शाकंभरी देवी जी का मेला कहाँ पर लगता है? सहारनपुर में लगता है, काफ़ी फेमस मेला है। प्रयागराज स्थित अल्फ्रेड पार्क का पुनः नामकरण किया गया है। ये प्रश्न काफ़ी चर्चा में रहा, इसका नाम बदल के चंद्रशेखर आज़ाद के नाम पर कर दिया। विख्यात भारत माता मंदिर कहाँ पर है? ये वाराणसी में है। Uttar Pradesh से संबद्ध शास्त्रीय नृत्य, Uttar Pradesh का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? कथक है। अगला प्रश्न, Uttar Pradesh उर्दू अकादमी की स्थापना की गई थी 1972 में। अगला प्रश्न, Uttar Pradesh खादी ग्राम उद्योग बोर्ड की स्थापना कब हुई? 1960 में हुई थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, आर्यभट्ट नक्षत्र साल स्थित है, ये कहाँ पर है? रामपुर में अवस्थित है। पेपर टेक्नोलॉजी संस्थान कहाँ पर है? सहारनपुर में है। Uttar Pradesh विज्ञान नगरी कहाँ पर है? लखनऊ में है। नॉलेज सिटी को कहाँ पर है? तो नॉलेज, ये पार्क सिटी वाला एक पूरा टॉपिक का वीडियो आ चुका है, तो उसको जरूर चैनल पर जाकर देख लें। और नॉलेज सिटी या नॉलेज पार्क की भी हम चर्चा कर रहे हैं तो ये नोएडा में ही है। तो यहाँ पर हमने ये जो हमारा टॉपिक चल रहा था प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ये हमने कवर कर लिए, सारे क्वेश्चन देख लिए हैं, अलग-अलग पार्ट में आपको मिलेंगे। न्यूली एडिड वीडियो के नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें जाकर देखेंगे तो आपको सारे पार्ट मिल जाएंगे। फिफ्थ नंबर का पार्ट है।
तो आज के वीडियो में इतना ही। इसके आगे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे। तब तक के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करें। हमारे पेड बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई जानकारी को फॉलो करें, कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। Thank you for watching this video, thank you so much.